क्वेश्चन नंबर 21 को देखो। क्वेश्चन नंबर 21 आपसे ये कह रहा था atomic radius decreases as we move across a period because, आपको पता है कि पीरियड में आप अगर लेफ्ट से राइट की तरफ को जाते हो तो जो एटॉमिक रेडियस है वो घटती चली जाती है। क्यों? क्योंकि इसके पीछे एक बहुत बड़ी फिजिक्स वर्क करती है केमिस्ट्री के अंदर। देखो पीरियड में न्यूक्लियस के चारों तरफ पीरियड का नंबर तो सेम रहता है। अगर आप किसी भी एटम को देखोगे एक ही पीरियड में तो उनके न्यूक्लियस के चारों तरफ पीरियड का नंबर सेम रहता है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए एक ही पीरियड में इलेक्ट्रॉन ऐड होने से जो न्यूक्लियस का अट्रैक्टिव फोर्स है इलेक्ट्रॉन्स पर वो बढ़ता चला जाता है। इसको बोलते हैं इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज। न्यूक्लियस के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा क्योंकि जितने इलेक्ट्रॉन उतने प्रोटॉन, तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है ना वो बढ़ता चला जाता है। जब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है तो न्यूक्लियस आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉनों पर ज़्यादा फोर्स लगानी शुरू कर देता है, जिसकी वजह से एटॉमिक रेडियस घट जाती है अक्रॉस the period. तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने की वजह से रेडियस घटती है। एक लाइन में आप याद रख लेना इसको। आगे चलते हैं।